नागा लेंड में BJP गठवन्धन की बंपर जीत से जशन का महौल प्रदेश अध्यक्ष तेमजन इमना भी जीते नागा लेंड बिधान सभाचुनाओं के नतीजों में BJP गठवन्धन की शांदार जीत पर पाटी में खुशी की लहर है इस जीत पर पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष तेमजन इमना एलॉंग भी काफी खुश हैं। उन्होंने खुद अलॉंग टाकी सीड से जीत हासिल की। उन्होंने जेडियू के प्रत्याशी को हराने में सफलता प्राप्त की। नागा लेंड में बीजेपी ने गठवंधन क साथ सरकार बनाने के लिए बहुमत हासिल कर ली है। अगर तेमजन इमना की बात करें तो वो नागा लेंड के उच्छा और आदिवासी मामलों के मंतरी हैं। इसके साथ ही प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष भी हैं। उन्होंने 2018 के बिधान सभा चुनाओं में भी अलॉ प्रदेश नीतिक बयानों और मजाकी अंदाज के लिए काफी मशूर हैं। उनका सेंस ओफ यूमर भी काफी पसंद किया जाता है। तेमजन इमना पारंपरिक पोशाक में भी सोशल मेडिया पर फोटोस शेर करते हैं। सोशल मेडिया पर उनके पोस्ट को यूजर्स काफी पसंद करते हैं। नागालेंड में बिधानसवा चुनाओं के पहले पिया मोदी भी बीजेपी के लिए प्रचार करने पहुँचे थे। उस दौरान पिया मोदी ने नागालेंड के बीजेपी अद्यक्ष तेमजन इमना लॉंग की खूब तारीफ की थी। यहां के हमारे बीजेपी प्रेसिडेंड तेम जन इमना की बातें आज पुरा देश सुनता है मजा लेता है। डिजिटल प्रेटफोर्म पर विन नागालेंड और नॉर्सिस को शांदार तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मैं भी सोच्यल मीडिया में उनको हमेशा देखने का तो कोशिज करता हूँ। पिया मोदी से अपनी तारीफ सुनकर तेमजन ने खुशी जाहिर की और एक मज़ेदार ट्विट किया था। उन्होंने कहा था कि गुरु जी ने बोल दिया बस हम तो धन्ने हो गए। नागालेंड बीजेपी प्रदेश सद्धेक्स तेमजन इमना का जन्म 1980 में हुआ है। तेमजन नागालेंड के एयो नागा जन्जाती से तालुक रखते हैं। तेमजन पर कोई आपराधिक मामला नहीं है। उनके पस इनोबा और फरचुनर जैसी गाड़ियां है। सवाल करते दिखे। इस पर खुद उन्होंने ट्विट करके बताया था कि उनकी अभी शादी नहीं हुई है। एक वीडियो में उन्होंने अपनी छोटी आखों के फाइदे बताये थे। इस वीडियो को भी सोशल मीडिया उजर्स ने काफी पसंद किया था। बता दें कि नागा लेंड में बीजेपी और एंडी पीपी गठवंदन ने शांदार प्रदर्शन करते हुए 60 में से 37 सीटे जीतने में सफलता प्राप की। नागा लेंड में बहुमत के लिए 31 सीट चाहिए। इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए One India Hindi